दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग भर्ती। तो आज अंतिम दिन है उन महानुभावों के लिए जिनका पेंडिंग जो फॉर्म है रह गया था और उनकी लापरवाही की वजह से हज़ारों युवाओं के जो मन पर जो आघात पहुंचा था, जो झटका लगा था, जो सदमा था, वो बहुत बड़ा था। काश अगर तेरह तारीख से लेके और आज उन्नीस तारीख तक ये ऑनलाइन लिंक पेंडिंग स्टेटस के लिए नहीं खोला गया होता तो आज वेरिफिकेशन के बाद का जो प्रोविजनल सूची है वो आने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती। लेकिन कुछ लोगों की जो चुनिंदा लोगों की लापरवाही है वो सब पर भारी पड़ी और उसका नतीजा ये है कि अब डर सताने लगा है आचार संहिता का कि उससे पहले पोस्टिंग होगी या नहीं। आचार संहिता से पहले पोस्टिंग होना नहीं होना ये सिर्फ वक्त बताएगा। प्रोविजनल लिस्ट की स्थिति तय करेगी, उसके बाद फाइनल लिस्ट की स्थिति तय करेगी, सरकार की मंशा तय करेगी क्या होगा। लेकिन वो कोई नहीं जानता कि क्या कुछ होने वाला अगले पंद्रह से सत्रह दिनों के अंदर। लेकिन आज पेंडिंग जो स्टेटस है उनके लिए आखिरी दिन है। तो जिस भी ने अभी तक अपना पेंडिंग स्टेटस जो है वो यहाँ पर सॉर्ट आउट नहीं किया है, यानी कि जिन्होंने 2022 की भर्ती में तो फॉर्म भरा लेकिन 23 की भर्ती में सो गए मदमस्त होकर के कुंभकर्ण की नींद की तरह, क्योंकि मई में फॉर्म शुरू हुए थे और मई के बाद उन्हें याद आ रहा है 2023 के सितंबर में लगभग पाँच महीनों बाद कि मेरा फॉर्म भरा ही नहीं गया, मेरा तो वेरिफिकेशन लिस्ट में नाम आ जाता, मेरी तो नौकरी लग जाती। फिर वो दौड़े दौड़े पहुँचे राजस्थान हाई कोर्ट और राजस्थान हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया वो काबिल तारीफ़ था। कोर्ट फैक्ट के आधार पर, कोर्ट सबूतों के आधार पर चलता है, इमोशंस की कोई वैल्यू यहाँ पर कोर्ट कचहरी में नहीं होती है और इसी वजह से उनको एक चांस दिया गया कोर्ट की तरफ से कि तेरह से लेकर उन्नीस सितंबर तक आप लोग जो है इनके लिए ऑनलाइन पोर्टल ओपन करिए सभी भर्तियों के लिए। तो पांच भर्तियों के जो आवेदन थे उनके लिए पेंडिंग स्टेटस वालों के लिए आज अंतिम दिन है। भाई जिसने भी फॉर्म नहीं भरा है, पेंडिंग वाला हो तो वो अपना फॉर्म भर दे। इसके अलावा ऐसे भी लोग जिनके परिवेदना थी, यानी कि कोई दिक्कत थी, कैटेगरी गलत भरी गई थी, अनुभव नहीं लगा पाए थे, यस या नो नहीं हुआ था कोविड काल में, वो भी आज उनके लिए भी आखिरी दिन है। तो आज रात 12 बजे तक, रात के 12 बजे तक जो है आप लोग ये अपनी स्थितियाँ सुधार सकते हैं। ध्यान रखें कि योग्यता या सारी जो चीज़ें हैं वो आपकी आवेदन की अंतिम तिथि से पहले की ही मान्य होंगी।
ठीक है, यानी कि अगर किसी के पास रजिस्ट्रेशन नहीं था लास्ट डेट से पहले इन पाँचों भर्तियों में, तो वो रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट तक का ही मान्य होगा। ऐसा नहीं है कि अब रजिस्ट्रेशन हो गया अब आप लोग लगा दें। किसी के पास तलाक की डिग्री उस टाइम पे नहीं थी और अब पूरी हो गई तलाक का डिग्री, तो वो भी लास्ट डेट तक का ही मान्य होगा। वैसे तलाक के मामले की बात की जाए तो तलाक के मामले में बहुत सारी महिला अभ्यर्थियों ने फर्जी तलाक की डिग्री का यूज किया है, पतियों के साथ रह रही हैं, उसके बाद वो तलाक कोटे का उपयोग कर रही हैं, तो कहीं ना कहीं गलत तो है। इस सिस्टम की जो खामियां हैं, उन सिस्टम की जो कमियां हैं, उनका फ़ायदा उठाते हैं लोग। पीएच कैटेगरी की बात करें तो पीएच का तो वेरिफिकेशन हो गया है, ठीक है, उनका भी यहाँ पर अब आप देखना जब पीएच लोगों की लिस्ट आए, ठीक है, दिव्यांग लोगों की जब लिस्ट आए, आप देखना वेरिफिकेशन लिस्ट में बहुत सारे आपको नज़र आए थे, लेकिन अब ये सिकुड़ते हुए नज़र आएंगे पीएच, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी हैं पीएच कोटे का भी गलत इस्तेमाल किया है, यानी कि उनकी दिव्यांगता पाँच परसेंट, सात परसेंट, दस परसेंट है, लेकिन उन्होंने पैसे खिला करके उस दिव्यांगता को चालीस परसेंट उससे अधिक किया है, तो सारे के सारे वो भी बाहर हो जाएंगे जिनकी, जिन्होंने गलत किया है। तो आज पेंडिंग वालों के लिए, आज परिवेदना वालों के लिए जिनके प्रतिशत ज़्यादा थे, ठीक है, उनका नाम डीवी लिस्ट में नहीं था, वो भी आज अपनी परिवेदना लगा सकते हैं। इसके अलावा जिनका वेरिफिकेशन हो गया है, जिनकी सारी चीज़ें कंप्लीट हैं, उनको परिवेदना वगैरह लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। परिवेदना उनको लगानी है जिनका डीवी में नाम नहीं आया, जिनकी कैटेगरी <clears throat> सॉरी गलत भरी गई, जिनका और कोई इश्यू है उसी को लगानी है परिवेदना। जिनकी सब कुछ सही है उनको कुछ नहीं करना। बहुत सारे बच्चों को ओटीपी आ रहे हैं, बेवजह ओटीपी भेजे जा रहे हैं, तो उन ओटीपी को आप लोग ग्रुपों में शेयर कर रहे हो, क्योंकि देखिए ग्रुपों में आप लोग उसे शेयर ना करें। क्यों ना करें कि कोई अगर आपके ओटीपी लेकर के, आपके फ़ोन नंबर तो ग्रुपों में आते ही हैं, ओटीपी लेकर के वो वेरिफिकेशन लिस्ट से आपका नाम देखेगा, आपकी एप्लीकेशन आईडी देखेगा, ओटीपी आपने दे ही दिया है, तो वो लोग कुछ कर सकते हैं आपके साथ। इसलिए ओटीपी को आप लोग शेयर ना करें। काफ़ी बार बता चुके हैं, पहले दिन से ही जब ओटीपी आ रहे थे उसी दिन से मैंने टेलीग्राम पे पोस्ट डाल दी थी कि ओटीपी आ रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना, उसे इग्नोर करना है। लेकिन फिर भी बच्चे पूछते हैं ओटीपी का क्या करना, तो ओटीपी का कुछ नहीं करना है। पेंडिंग वाले ध्यान दें भाई, हाथ जोड़कर विनती है हमारी कि आप लोगों की लापरवाही हज़ारों बच्चों की ज़िंदगियों से खिलवाड़ कर रही है। अब मत मत रह जाना पेंडिंग वाले, जिन पेंडिंग वालों का ओटीपी नहीं आ रहा, ठीक है, अभी भी यही समस्या है। तेरह तारीख से लेकर के कल मुझे काफ़ी सारे मैसेजेज मिले कि सर मैं पेंडिंग वाला हूँ, मैं पेंडिंग वाली हूँ, मेरे को ओटीपी नहीं मिल रहा। अब देखिए अट्ठारह तारीख तक वो लोग बैठे हैं सिर्फ इसी बहाने पर कि उनको ओटीपी नहीं आ रहा है।
जिन भी लोगों को ओटीपी नहीं आ रहा है पेंडिंग स्टेटस सुधारने के लिए, भाई वो सिफू ही चले जाएँ और वहाँ से कुछ कर लें। उन्हीं को जाके बताएँ कि हमारा इतने दिन से ट्राई कर रहे थे, पेंडिंग वाले हैं, हमारा ओटीपी नहीं आ रहा, तुम भेजो भाई कैसे करके भी, ठीक है। और कोई सोल्यूशन नहीं है, आप कोर्ट मत चले जाना। हमारी कोई भी जो सिंपैथी है वो आज के रात 12 बजे के साथ पेंडिंग वालों के लिए, परि-, परिवेदना वालों के लिए, मेरी तो कम से कम इस चैनल की तो कम से कम सहानुभूति खत्म हो जाएगी ऐसे लापरवाह लोगों के लिए। अगर आज आप अपना फोरम कंप्लीट नहीं करते हैं, आप अपना पेंडिंग स्टेटस नहीं सुधारते हैं तो ठीक है, हमारी सिंपैथी आज रात 12 बजे उन बच्चों के साथ ख़त्म हो जाएगी जिनका पेंडिंग रह जाएगा या जिनकी परिवेदना रह जाएगी, ठीक है। कैसे भी करिए, रात 12 बजे तक का वक्त है। सात दिन आप लोगों की वजह से ख़राब हुई हैं, नहीं तो वेरिफिकेशन लिस्टें जो हैं आज से या कल से आना शुरू हो जाती और बच्चों को जो आचार संहिता उससे पहले नौकरी मिलने का जो सपना है वो साकार होने के बहुत करीब होता। लेकिन अब स्थितियाँ बदली हुई नज़र आ रही हैं। सिचुएशन ये है कि वेरिफिकेशन लिस्ट के बाद जो प्रोविजनल सूची है वो और उसके बाद उस पर आपत्ति, पोस्टिंग लिस्ट और पोस्टिंग पैलेस, ये बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य चिकित्सा विभाग के लिए रहने वाला है। मैं उम्मीद तो करता हूँ, दुआ करता हूँ आप लोगों के लिए कि आपकी पोस्टिंग आचार संहिता से पहले हो, लेकिन तभी संभव है जब आगे पेंडिंग वाला या कोई दूसरे वाला हाई कोर्ट ना जाए, क्योंकि हाई कोर्ट की वजह से चांस दिया गया। अब अगर आप लोग रहते हैं कि मेरा फिर भी नहीं भरा गया, पेंडिंग रह गया, तो ये आपकी गलती होगी, आपकी लापरवाही होगी। इसके लिए कोई भी सिंपैथी हमारे पास नहीं रहने वाली है। तो आज पेंडिंग का, आज परिवेदना का ये आखिरी दिन है, 19 सितंबर रात 12 बजे तक आप लोग लगा सकते हो अपनी आपत्ति, आप लोग सुधार सकते हैं अपना पेंडिंग फॉर्म। उसके बाद कोई चांस नहीं होगा। उसके बाद एएनएम की और जो जीएनएम की है एक एक और लिस्ट आएगी, जिन बच्चों के प्रतिशत ज़्यादा थे और उनका नाम नहीं आया था उनकी, बाकी फिर कोई लिस्ट नहीं आने वाली है। तो ये आज अंतिम दिन है, चेतावनी भी है मेरी इस वीडियो के माध्यम से और आप लोगों को सलाह भी है, ठीक है, इसका उपयोग कीजिए। आज जिनका भी पेंडिंग रह रहा है, परिवेदना नहीं लगा पाए हैं तो लगा सकते हैं, जिनको ओटीपी आ रहे हैं उनको कुछ नहीं करना, आप लोगों को मस्त रहना है, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी थी फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।